शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें झाल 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 कर दो कर दो झाल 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 हालो हा भाया ये हैं सेठ हरीलाल भूत नाम सुनकर चौक गयना आप आये समझाता हूँ अब समझे आप हरिलाल का गोत्र भूत है इसलिए आप अपने पिताजी का नाम बताईए इनका पूरा नाम हरिलाल भूत है हरिलाल कबाड का एक मजा हुआ व्यापारी है सिक्का चलता है हरिलाल का इस कबाड के व्यापार में इस धंदे में इसके मुकाबले का कोई और कबाड़ी नहीं है हरिलाल साइकिल से लेकर मोटर गाड़ी तक के हर सामान की खरीद फिरॉक्त करता है वेताज बादस्या है हरिलाल कबाड के इस धंदे का दंदा करना कोई हरिलाल से सीखे सो रुपए की चीज एक रुपए में कैसे खरीदी जाती है और एक रुपए की चीज सो रुपए में कैसे बेची जाती है यह हरिलाल अच्छे से जानता है कबाड के इस धंदे से हरिलाल ने कोरोडो रुपए कमाया है लेकिन कंजूस ही अरिलाल के अंदर कोट कोट कर भरी है अरिलाल जरा मोडरन जमाने का कंजूस है न चमडी जाए न दमडी जाए अरे ना देशी ना भी देशी पानी रगड़ काट दे मैं सब जानू तुमारे चोचले जेव से पैसा निकार देगे और बात सुन मेरी यह ले ब्लेड पकड़ इससे दाड़ी बना दिये और दोके ना मनने वापिस दे दियो चार-पांच दाड़ी बने है एक शेव ब्ले ले पकड़ दोर पे हो गई कमाई अब तो खुश चल दाड़ी बना जल्दी क्या सेट जी इतना पैसा कमाते हो मरकर छाती पर ले कर जाओगे क्या हां लेकर जाओंगा चाती पर और साथ पर तन्य भी लेकर जाओंगा ज्यादा बड़बडबतरा कर रहा है चल जल्दी से कई सो कंजूस मरे होंगे तो उनके बराबर अकेला हरी लाल पैदा हुआ है पर अगर बात समाद सेवा की हो तो हरी लाल कभी पीछे नहीं हटता हर महिने की पहली तारिख को हरी लाल जरूरत वंदों को मुफ्त राशन बाड़ता है अपनी बिरादरे में भी हरी लाल की काफी धाक है एक एहम स्तम माना जाता है हरी लाल को अपनी बिरादरी का पूरी बिरादरी हरी लाल का सम्मान करती है या फिर यूं कहें कि पूरी विरादरी अपने आपसी मसले सुलधाने के लिए हरिलाल का ही दर्वाजा खट-खटाती है माफी मांगो आप पहले मेरे से मत मांगो इन से माफी मांगो और आप इन से माफी मांगो और गले लगो दोनो आगे से जगडे की शिकायत ना आए एक परिवार की तरह मिल जूलकर रहना है तुम दोनों को ठीक है हाँ बस ठीक है अब आगे से शिकायत नहीं मिल लीजिये तुमारी कई सो मसले थाना कचहरी में पहुँचने से पहले ही हरिलाल की बैठक में निप्टा दिये जाते हैं हरिलाल मातारानी का अनेन्य भक्त है अपने दिन की शुरुआद हरिलाल मातारानी की पूजा से ही करता है और यह है निकुंज सेथ हरिलाल का बारह साल का बेटा चोटे भूत ओ मेरे चोटे भूत अरे कहां चला गए अरे मेरे जिगर का टुकडा अरिलाल निकुंज को प्यार से छोटा भूत कहकर बुलाता है चोटे भूत ओ मेरे चोटे भूत अरे मेरे चोटे भूत अरे मेरे चोटे भूत जान वस्ती है हरिलाल के निकुंज में हरिलाल चाहता है कि उसका बेटा भी धंदे में उसी की तरह माहिर खिलाडी बने इसलिए वो कभी कभी किसी न किसी बिजनिस डेल में उसी साथ ले लेता है निकुंज भी बड़ी शिद्दत से धंदे के दाओं पेंच सीखता है आज हरिलाल एक होटल खरीदने के लिए उत्रा खंड जा रहा है सौदा मुनाफे का है इसलिए निकुंज भी साथ है और ये हूँ मैं दिवान सेथ हरीलाल भूत का ड्राइवर पिछले दस साल से मैं सेथ हरीलाल भूत की गाड़ी चला रहा हूँ और आज जो कहानी मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसका चश्मदीद गवा मैं खुद हूँ क्योंकि इस सफर में कुछ ऐसा हुआ जिसकी कलपना मैंने कभी सपने में भी नहीं की थी ये कहानी है सेथ हरीलाल की मन्य रेट तो थारे को बता दिया था फेर भाया एक बात पर कितनी बात करनी ऐसी चीज इस भाव में पूरे बजार में नहीं मिलेगी मारो रेट दो लाक रुपियों का है तन्य ले नहो तो ले नीतो भाया तेरी मर्जी जैम आता की डेड़ी ना पट्यों सौधा अरे पट जावेगा कितने पैसे लगा रहा था एक लाक ठानव हजार प्या दे रहा था दो हजार के पीछे सौधा रुप गया तो बिठा देते सौधा बेटा ये सौधा तो बिठा बड़ा है धंदे में होस्ला रखना पड़े है सामने वाले की जरुरत को समझकरी सौधा बिठाना पड़ता है नी तो जल्दवाजी में मुनाफा घट जावेगा समझो जी डेड़ी सीख ले धंदे का ये उसूल और हाँ तन्य कित्ती बार समझाया है कि मनने बाप बुलायकर ये के डेड़ी डेड़ी बुलावे हैं बेटा तन्य अंग्रेज स्कूल में इसलिए भेजू ताकि तो दुनियधारी सीख सके ना कि अपने संस्कार भूल जावे अरे बेटा हम जमीन से जुड़े हुए लोग हैं अपने देश से प्रेम और अपनी माटी से प्रेम हमारे खून में हैं खून में हमें तरक्की करनी हैं मगर अपनी पैचान खोकर नहीं आई बात समझ मैं जी वापू शाबबाश ओ दिवान कितना रास्ता बचाया अभी होकुम 35-45 किलोमेटर दूर और है अभी अच्छा फिर तो घणाई सफर रह गया अभी चल लगादे दिवान कोई बड़ियासा गाना सफर गड़ जावेगा हाँ काका हनी सिंग लगादो के लगादो हनी सिंग वो कोई रजेस्थाने गायक है ना अरा छोड़ अनी सिंग ओ दिवान अरे लगादे में महरावर मारी चांदनी का फैवरेट गणा अरे जो मारी शादी में बाज्या था अरे गाणातो शुरू से लगादे भाया ताकी अपनेको मजोत पूरो आवे जी उकुम जी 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 कहूंगी मेरे करता जी योद्व मेरे किसी बिबात पहना कभी न कहियो तू हाँ जैसे जैसे कहूंगी मेरे करता जी यो तू मेरे किसी बिबात पहना कभी न कहियो तू मेरे आगे पीछे टोलियों मुझद प्यार से जानू गोलियों इक दे खांद्र मैं सबसे मूँ अर लूगीरे जे वहारो नखरे राय धावेगा हमाँ बंमाँ छोड़ दूँगीρα हमाँ छोड़ दूँगीर हाहा माँ छोड़ दूँगीर रमाईने हाथों में गलर पैर में दगते मुझको प्याने ओला नाीरोळ इरो सने हर मैंने काई वे दो घ्यात पिलामटी। मर्माँ छोड़ दूगी रहे हां माँ छोड़ दूगी रहे चोड़ दूगी रहे वार बार उन बार उन झुखवान्गा थिर्ण तेरी हामे नां पिलाउंगा मिलेट प्रोमें चर्था बारे के रहाऊंगा तेरी सुर्फो को भी समा लूगा, तुझे क्या जिसे लाड लडा मूँगा, हो जाएगी रखुसा, तू मैं आंके तुझे मना लूगा तर लगता है भाई कोड दिल मेरा तोड़ के जाईयो ना, उथारे नखेरे सब उठा लूगा मुझे को छोड़ के जाईयो ना, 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 मुझे को छोड़ के जाईयो ना कर दो जल्दी रिखलिए जल्दी कि अरे क्या कवे यह तो अमड़े जाना ही नहीं है रोक्यों दिवान आगे रोड बंध है यहां से जाना होगा पर भाई साब हमें तो सीधे जाना है यहां से नहीं जा सकते आगे लेंड स्लाइड हुआ है इधर से घुमकर जाना होगा चलिए ओ बाया एक मिनट सुनियों यह रास्ता तो मने पता ही नहीं है अरे बाई साब आप तो खाम का टेंशन ले रहे हैं यह रास्ता भी गोंकर आगे में रोड से मिल जाएगा चलिए अब निकलिए अरे बाया कुछ ले देके बाद खतम कर ज कि आम से जाएंगे संजे इंगे ट्रियो रिप्षे रपी को रहा है चो जाओ आगे बड़ो पिछ रप्रेपिक हो राइए चलो खलो खलेए फ जल्दी निकलिए जल्दी निकलिए घंडी उपड़ी हुए कर दो कर दो कर दिवान कहां तक आगए ओकों कुछ पता नहीं चल रहा यह तो रास्ता भी एकदम सुनसान है और आसपास भी कोई दिखाई नहीं दे रहा अच्छा मुडवाय उस पुलिस वाले ने चलते ही जा रहे हैं चलते ही जा रहे हैं ऐसा कर दिवान किसी होटल पर काड़ी लगा आज की रात यही रुकते हैं कल सुभा देखेंगे जी हुकों होटल डिंडॉंग डिंग आई आई यह सेट जी ही इस डिंडॉंग डिंग होटल का के टेकर का मालिक पिल्लुद अगिरेट आपका वेलकम करता है आपकी क्या सिवा कर सकता हूं मैं इस अस्तबल में कोई रहने लायक जगे आये क्या एक बात मैं पहले बोल रहा हो बात म मुझे कुछ मत बोलना इस पानी आता है कभी नहीं आता है और दूसरा मच्छर होंगे यह नहीं होंगे इस बात की कोई गारेंटी नहीं है मेरी यह होटल है कमार खाना है तो तू 500 रुपे किस बात के मांग रहा है बैट के अच्छा 500 रुपे के राय सिर्फ बैट का लिरा हूँ अगर आपको एवन क्वालेटी फैसिल्टी वाला कमरा चाहिए तो मेरे पास कम से कम हजार रुपे वाला कमरा है जिसमें 24 गंटे पानी ट्वालेट में रहेगा और एक भी मच्छर आपके कमरे में नहीं होगा इस बात की पूरी गारेंटी है मेरी आपको में फाइफ स्टार वाली फैसिल्टी दूँगा आप तो बस मेरा पैंट पड़ो और साइन करो क्रफ़ कर भाले hic PRESकी पunteकर पैसिल्टी आपके कमरे में पादके करो प्यूशा रहे पत्तищा लाद में कर अल् 연हीं है अँमने थे पे का फ्सक्ते सम시면 गलेके कमरे इससलिख 아침 कि यह रहा फाइफ स्टार रूम कैसा लगा आपको गंटा लगा अरह का फाइफ स्टार रूम में भाया और तू तो क्या रहा था कि 24 गंटे पानी टोएलेट में आएगा तो बाल्टी भर के पानी का हमारे सर पे मारने के लाया है जूटा कहीं का ना सेड़ जी ना पिल्लू दा ग्रेट कभी जूट नहीं बोलता मैंने आपसे कहा था कि 24 गंटे पानी टोएलेट में रहेगा देख लीजी रह रहे हैं घलत बात नहीं सेड़ जी अरे सेड़ आप टेंशिन क्यों ले रहे हों आप सिर्फ एंजॉय करो और किसी काम की जरुर लेड़ी आपने पंजाबी में कुछा अ रे ऐसी सिक्वेसंनल में पंजाबी चला करी है बाया या ये ये बात आपने बिल्कुल सही गई कि ऐसी सिच्वेस्में सिर्फ पंजाबी चला ब्रेकर आइए ना से नाहीं हैна स्विक्तल आत्सास से अ अघो छूप सतायों जो जो करता ए नो जो लो हमाँ प्छार्द में आ प्सलाउ अभी यार मच्छर्थ के तनी है आर यारा प्सलाउ अबे साले बिल्लू तेरी माखियां मच्छरों में सुलवा रखा हैं बतातों तेरे को दिया अबे तू यहां रासलीला देख रहा हैं वहां कमरे में मच्छरों ने तांडव मचा रखा हैं साले भूखे कुट्टों की तरह नोच रोच करके खा रहे हैं क्या यह थी तेरी गारंटी ओ सौरी जी मैं हाँ जोड़का सौरी बोलता हूं माइफाल्ट माइश्ट्रेक पिल्लू की गलती है आप टेंशन मतलो सेट जी आप कि ये लो ये क्या है गुरंटी गुरंटी हां करें में मच्छ ना होने की गुरंटी इसे लगाओ औचैन की नीन्स हो जाओ कमरें में जितने भी मच्छेन सब तपक जाएंगे आपकी कसं एक भी नई बचे का तुपह बास कर रहा था हाऊ साला फ्रोड गहींगा जाओ तो मुझे कब मिलोगी यह घाओ पांच हजार रुपे पांच हजार रुपे हाई राम इतना महेंगा अरे बात तो एक हजार क्यों थी न और क्या वाह चाची पांच हजार वाला कमरा आपनी पसंद किया था और आप अपनी बात स्विमों कर रही हो और कमरे तो सारे एक जैसे है था। उसमें एडैये क्या था, यह नहीं चलाय और पर ऐसी थाना थाना पैसे तो देने पड़ेगे और क्या था थंडे गरम पानी का फवारा है अरे हम ना नहाए तेरे फवारे से हम तो घर से ही ना के आये चाचा नहाए हो या नहीं नहाए हो पर 24 घंटे पानी थाना था पैसे तो देने पड़ेंगे और क्या था डिनर डिनर कि अपने था फ़िनर फा फ्याट हुआ देने पड़ेंगे अ अब एक दूसरे का मुह क्या देख रहु है पैसे दे दो वान्ना मुझे दूसरे दरीके इस पैसे निकलने मंते अब पैसे दे रहो या पोलिस को बनां यार तु तो तो बहुत बड़ा चीटर है। चीटर को यह पठीचर पैसे तो देनी पड़ेंगे। चाचा है कि नहीं है। पिल्यूदा गृट…चल अब तुझ 10,000 पर उटा चाचा को दे। 10,000 पर चाचा को? क्युक्क ॐसेटीर पिरल गें अब मैं क्यों डूंग क्यों क्योंकि चाची को छेडा है है एग जुप कमाल कर रहा ही क्माल कर रहे होसेटीर जी अब क्वेव अब चाची तो छिड़ने को तयार थी, पैसे तो दे नहीं पढ़ेंगे, चल अब दे 10,000 रुपे, देरा यह मैं पुलिस्टो पुराओं जेड़ यह दे रहा हुना मैं, यह चाचा, पाज जार ओर दे, चेल की रोटिया से खवा दूंगा, किजर दा, पिल्लु दा ग्रेट, गंदा मत कर, धंदा कर धंदा, समझा कुछ? अब पिल्लु दा ग्रेट धंदा करेगा तो इमानदारी से करेगा टूटे बिखरे खवाब थे जो अब जुड जाएंगे हम जाके उचे आसमा में, अब उड़ जाएंगे आजादी है हमें जीने की, हम जीए जैसे भी ना कहीं रुकने वाले, अब हम तो वैसे भी हसके जी जिन्दगी, जिन्दगी, तेरी है ये जिन्दगी हसके जी जीन्दगी, जीन्दगी, तेरी है जीन्दगी ना सोचा था जो अब हो रहा है नई उड़ान है, नय आसमान है जीने को मिले, जितने भी अब ये अपल जीले आज वो, ना सोच क्या होगा कल है सुखो यहाँ चैन है, खुशियों से भरेने है, खुशियों तु ये देखकर गम भी अरान है हसकेजी जिन्दगी, जिन्दगी तेरी है ये जिन्दगी हसकेजी जिन्दगी, जिन्दगी तेरी है जिन्दगी तेरी है हसकेजी तेरी है झाल क्या हुआ दिवान? होकुम डीजल खतम हो गया दिख्खे डीजल खतम हो गया इतने जल्दी? होकुम डीजल तो भरवाना था लेकिन पुलिस वालों ने गाड़ी यहां मुडवा दी और इस रास्ते पर अभी तक कोई पैट्रोल पंप नहीं आया या फिर अब होकुम मैं देखता हूँ आज पास किसी पैट्रोल पंप से डीजल ले आता हूँ यह तो महावारत हो गई थीक है दिवान तू डीजल लेकर तब तक मैं वहां सामने चाय की दुकान पर बैठाँ जी हुकुम आजा मेरे छोटे भूत आओजी यह है जग्मोहन जग्गोटे स्टॉल का मालिक जग्मोहन थोड़ा बड़बोला है साहब लेकिन दिल का ही रा आदमी है बैठाँ बैठाँ है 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 ओ भाया जरा दो कप चाय और एक प्रेट मिक्स पकोड़ा दे दियो दो कपच्या है चीनी कैसे रहेगी जब पैसे पूरे दे रहा हूं तो चीनी भी पूरी राखियो अजी आजी आजी क्यो नहीं डेड़ी मतले बापू मैं चौमिन खाऊंगा के चौमिन हां चौमिन देदे भाया एक प्लेट चौमिन भी देदे क्या चौमिन तो नहीं होगी यह है मैगी, चौमिन से बढ़ी है जी है, ऐसे बनागे खिलांगा कि आप भी याद रखोगे देदे भाया और दो चाय चाजी, निक्स पकोड़ा और आपकी चौमिन दो चाय यह जी यह गोटु घाट कितने दूर है भाया यह जी, 20-25 किलो मीटर है यहां से और आज तुहां सड़क पहाड गिर गया है तो सारा ट्रेफिक यहीं से जा रहा है जी, चलो अच्छा है हमारी मजे है कि कुछ धंदा दो-चार रुपे का जादी हो जाएगा यह पहाड क्या आई दिन गिर जाते हैं हाँ जी, गिरता ही रहता है जी, जब बारिस प्रेवाती ना तो गिर जाता है लेकिन हमारे यहां के लोगों को फार्क नहीं पड़ता है यह जो ट्रेफिक आता है और जब जब पहाड गिरा मुझे मज़ा आ गया जी, कहना नहीं चाहिए कि यहां गिरा किस तरब से जो जाते है न तो अच्छा खासा मारे धंदा हो जाता है तो आपको चीनी सारा मज़े दाल डालता हूं मैं जी, पहाडों में गुजर बसर करना आसान नहीं है जी क्या करिएगा, पता नहीं कब क्या कर जाएं, पहाड चीजी ऐसे होते हैं, इसकी ठाप आना ज़रा मुश्किल है और हमारे यहां पहाडों में यही कहा जाता है, कि अगर पहाड किसी पे महरवान हो गये तो रात और रात रात राजा बन जाता है नहीं तो हमारी तरह बनाते रही है, पच्चीस साल से तो बना रहा हूं, अभी और देखते हैं कब तक पाल महरवान नहीं होते हैं हमारी उपर भूण साब एक बाद बताऊ ये गाड़ी खराब कैसे ओ गींकी साहरे नहीं तो खराब तो नहीं हुए ये, बस उसमन तेल खतम हो गया है मशीन है भाया, तेल पानी डाले जाओ और चलाय जाओ, उसको तो उसके खुराब चाहिए यह बात है, मशीन है तो तेल पानी तो चाहिए ही मैगी तो खा के देखिये जी आपको मंबई, दिल्ली, कलकत्ता में इसी बैगी नहीं मिलेगी जिलो जी, यह तियार हो गया एलो जी, यह आपके गर्मगरम पकोड़े यह आपके महगी, यह लार्टेन तो बहुत पुराना लग रहा है अजी ये हमारे परदादा के जमानी के एजी एक अंग्रेज था साब उसमें खुश होकर मेरे परदादा की नामें दी थी फिर परदादा से हमारे दादा के पास आई और दादा के पास से हमारे पिताजी के पास और पिताजी के पास से ये मेरे पास आई तब से मेरे ही पास जलती है कर लाल्टेम अर्व सभझ इस बिजली के जमाने में जलानी जरूती नहीं पड़ी अगर जरूरत नहीं पड़ती है तो बेच दे से थो सोर रपर दे दूँगा एर नहीं साहब, हमारे दादा परदादा की निसानी है, पुरानी ही सही, याद जुडियों यह से, बेच के क्या करूँगा? हैलो? हाँ, अच्छा, कितना भी आज? और कितने साल का लोन है? हाँ, पासम? अरा, भाया, माफ कर, मन्ना कोई लोन वोन ना चाहिए, गाड़ी लेनी होगी, तो मैं नकत में ही ले लूँगा, समझो? लोन ले लो, ये ले लो, वो ले लो, बस एक बार इनका चक्कर में फस जाओ, तो भाया, गईव है स्पानी में, अरा, बुरा हाल कर देवे हैं लोन वाले, पहले तो फोन कर करके लोन देवे हैं, और अगर इनकी एक किस्त तूट जावे, तो भाया, यू पीछे पढ़ जा टालागे, पाद में तो दूखोात रिडिह कपार Saiya वे हैं, ना स्वाधा आवे हैं, ना स्वाधाएश नायूने का नांकि बस चवाए जाओ, चवाए जाओ, चवाए जाओ, चवाए जाओ, चवाए जाओ, जाओ बड़े तज़र्यकार हैं आप तो भरजय जो... तो, भारा? भारा? क्यों? भारा? आ चा, चा बनbolt प्ञारों, उग्ण Coach प्रकलेए.. दरणे चा. दरणेशा идूरे. जारी फश्चा उपल रही है. बादमा बना लिए, चा, यहाँ पेला? आहां राम राम भी महाश्च पर रहां तो ठीक से वह पैसे हैं रहत किए पैसे का सब्सकेर्रा, ना सूत्र है, अर्थक कहीने में हो रहे हैं, नहीं तुन दोड़ा मंदा की फीर दे दूँगा कसम करता हूं तीन दीन इन सब सूछा में तू समय सुखा तमान रहे है कि रितन म सब नंधया ना तुमने बाव्दा मान रहा है कि इस दिन आउ तो दिन तीन जा villages है को रहा गया यह अफ थे दूँग जिन गोली दे रहों भाई भगवान कसम मैं तीन दिन में तीन दिन टो यह हरामी प्रुक साले यह जगमोहन की बीबी दुर्गा गुसा हमेसे इसकी नाग पर सवार रहता है कहीं कि महरानी है तु रोज रोज का नाटा के देरा चल चुप चाप पीछे हट जा मैं भी देखती हूं कि आस तु पानी कैसे भर के लेके जाती है देख दूरगा मेरे मुझ मतलब बता रही हूं नहीं को मैं तरा मुझ तोड़ दूगी अभी जा साली तु क्या मेरा मुझ तोड़ेगी हटा तोड़ के दिखा एक दम बम का गोला है सहब अगर भटे तो पूरा ब्रहमान हेला देख जी पूरे बजन से तोलना देख कुछ गरबर ना करियो नहीं बहन जी कभी आपको कमती तोला है आपको तोमेशा फाल्तु तोल कर देते हैं हां हां सब पता है मु 20 रुपे पाओ आलू 30 रुपे किलो 15 के लिए थे पिछली बार क्या करें जी सब्जी पीछे से महंगी आ रही है सब पता है मुझे कितनी महंगी आ रही है टैंसन क्यू ले रही हो जाने मन पैसे हम दे देंगे ले लो जितनी सब्जी लेनी है बदले में बस थोड़ा सा प् तो प्यार यहीं लेगा कि आगे पीछे छुपके दूँ तेरी मर्जी है हम तो साले बेश्रम है हमें तो जहां दोगी हम तो हमा ले लेंगे अच्छा जहां दूंगी वहां ले लेगा तो यह ले प्यार साले लेंगे कुझे प्यार मांगने वाला वाग यहां से यू समझ लो कि यह जगमोहन का सुरक्षा का वज़ है कर दो कर दो कि मेरे पती को हाथ लगाने की काट के रख तूंगी तुछे इसकी बाहन का अथ मत लगाने हो गंती से अब पताऊंगा उगा घृए ममा बेदे चलाना ना वह जड़ा जोड़ता भीमा इसको माफ करतो बस जगमोहन इसे समझाले इसे वह ज़ाले ने तो काट कर नदीव प्राइब रिख लीगें प्रीशे करने जाएगे पुलिस वड़े रपट पी नहीं लिखेंगे यह की ल मा, रहो जगमून! इसे समझा ले मेरे मून लगेगी डिलिए- मैं समझा लूँगा. नहीं तो पैसे बाद मैं पहला इसे ठाके ले जाओंगा मैं. बढ़ बोली है, मैं समझा लूँगा. इसका बढ़ बोला पन निकाल दूगा एक मिलिट से पहला. रहो! पैसे बाद में, अगर तीन दिन में पैसे नहीं आये, तो पहला या लुगाई मारिया वेली पे चाहिए मुझे, समझ गा बात, तीन दिन का मतलब, तीन दिन, ये दुकान बेच के दे दूगा, कैसे भी तीन दिन में सु समय दे दूगा, तु भीच मत वे ते रहा जोता ये उन दिन, आखे। पर धिूड़ए पीक है तान कि मुझे दुंगा, कि मार युट, ये मुझे बच्चों का क्या होता है? तुम्हाय साह तो बावली हो गईू मैं अब मिला क्या है मुझे शादी करके कैमिला जब से शादी हुई हु जी जिन्दकी हराम हो गईier रोझ अ कोई कोक तमासला रहता है जिन्दकी हराम हो गई है language वाँ वाँ जिन्दगी हराम हो गए तू बड़ा दूर में जली में डाल डाल के खिला रही है मुझे एक तो समझा रहा हूं कि तुम्टो के पीशे बता है तू जब से शादी हुई है एक दिन सुक्का नहीं देखा अरे पादल हो गई हो मैं घर में राशन तक नहीं है तू भी का डुंडों के पीछे लगी हुई है कोई भरोसा है उनका कल को गुली चला दे या तू मर जाए गया मैं मर जाओंगा बच्चों का क्या होगा मैं ते राज जूडता हूं चुप रहे अरे तीन दिन में पैसे देने हैं कहां से लाओगे इतना पैसा क्या करोगे अरे तुमाशा बच्चों क्या करोगे अरे जवाप ना पागवान पर भरोसरत सब तीक हो जाएगा मैंने बात की है किसी से वाफ एक करजा उतारने के लिए दूसरा करजा हरे ऐसे तुम पुट-पुट के मर जाएंगे हम तुम इसनी वाल पूल है तुझ के शहर चलो दो पैसे साथ में कमा लेंगे हम मेहनत कर लेंगे लेकिन नह जरूत नहीं है मैं तेरहाद जोडता हूं सांत्र सब तीक हो जाएगा कर दोड़ता है हरी लाल भाया? थीक है भाया सोदा डन चीज मारी हो गई भाया अब किसी और को मत बेचना शिरी भाई हारिलाल जुवान का पक्का आदमी है बेफिकर हो जा कला कर अपना समान ले जाईयो पर भाया कल अगर ये सोदा ना उठा तो मैं भौव बढ़ा दूंगा ठीक है जै माता की बोला था ना सोदा उठा पड़ा है मिर्ची अरे भाया जरा थोड़ा पानी दियो बच्चे को मिर्ची लग रही है लागा जी बेटा दू धाई घाया कर शरीर को लगेगा और थोड़ा दिमाग भी तेजोगा ये चावमीन शावमीन से कुछ नहीं होने वाला सब बेकार की है इतनी मिर्ची तो नहीं डाली ते मैं ये बालक है कुछ खाते भीत है नहीं और कुछ नहीं अभी कुछ नहीं पर भाया तिरी चाय तो बड़ी चोकस थी मज़ा आ गया धन्यवाद जी इस जगू टीस्टाल का अलू को भी खाओ तो देखना कभी जिंदिगी में जगू अच्छा ठीक है भाया अगर लंच टैम तक मेरा ड्राइवर नहीं आया तो तेरे आलू को भी भी चेख लेंगे अजे ड्राइवर कहां गया है पस यही पेट्रोल पंप तक गैज रा डीजल लेने अजी पंप से आधा काने में दो घंटे लगेंगे जी तब तक ऐसा करते ह अजी लंच करो मजे करो प्रभू इच्छ बलवान है भाया पर तब तक तो कप चाय और पिला दे चाय हाँ जी लोजी अभी चाय चीनी जैसी पीछे राखी थी रैसी राखियो बरे चीनी दार आदमी हो भाई हुआ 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 है हुआ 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 ह बाई साहब, आप बुराना मानेत एक बाद पूछूू। पूछ भाया। भाई साहब, ये मेरी समझ में नहीं आया कि आप दो दो कप चाय मगा के पीते हैं। और दोनों कप सामने रख लेते हैं। कभी इस कप से, कभी इस कप से, ये राज क्या है। तन ने तो दिल का तार छेड़ दिया भाया। ये बात तो कफी खास है मारी दिल की। चाय की बहुत शोकी ने मेरी बीवी चांदनी। अक्सर रोज हम दोनों चाय एक साथ ही पीते हैं। और जब कभी वो मेरे साथ नहीं होती। तब भी मैं चाय दो कभी पीता हूँ। एक कप मेरा और एक मेरी चांदनी का। भाया मेरा मानना ये है कि जिंदगी में कुछ भी हो या ना हो पर प्यार का एहसास हमेशा जिंदा रहना चाहिए। वाह भाय साथ आपकी बात ने तो मेरा दिल छूलिया। अब में आपको ऐसी कड़क और बढ़िया मीठी चाह बिलाता हूँ। कि आपको मज़ा जाएगा। और ये चाह मेरी तरब से एक दम फ्री मोफ। अरे नहीं भाया। ये काम मत करियो। प्यार सम्मान अपनी जिगह पर और धंदा अपनी जिगह पर। दंदे में डिसकाउंट तो सके पर ये फ्री वाला काम न करिये भाया। काम डूब जावेगा। अरे भाव भाई। दंदा तो कोई आप से सीखे। बड़े तजुर्वे कान है भाई साब आप तो है। हलो। हाँ भाया। सब ठीक है ना। अरे चीज एक नंबर की है। अपनी तसल्ली करके ये आपको दिखाईये। समझ ले की पहाड खोदकर हीरा ढूंडा है। सब्सक्राइब कर दो कर दो पाप्पू पाप्पू इस लड़की संग खेल लू आजा खेल ले ठीका ना भाया मैं भी खेल लू तेरे संग तेरे नाम क्या है निकुंज और तेरा गुंज आतर को स्टापू खेलना आता है आता है मैं सब को और देता हूं तू मुझे रहाएगा शकल देखी अपनी गिरिगेट तूने देखी अपनी चुहिया कहीं की अच्छा मैं चुहिया हूं जाया अगर उल्टा सुनने ही सकती तो बोल आधा में मत कर शुरुवात तो नहीं करी थी मैं जो मर्जी बोलू मेरा स्टपू है मैं जो बोलू वही होगा यह क्या बात हुई है यहीं बात है खेलना तो खेलना तुछ जाए हांसे ठीक है चल पहल मेरी दूस तेरी और मैरी दो बारी लुँगी यह कैसे खिल खेलती है तू रहने दे तू तेरी बसकी बात नहीं खेलना तू जाए हांचे तू डर्पोक है मैं को डर्पोक और पोक नहीं हूँ अच्छा डर्पोक नहीं है तो खेल जब चाब अभी पता जल जाएगा ठीक है यणिया कोどもे है दो जो जो बाले है यह भुझा है आसरो जहीं हुण आसे तू जहीं है यह जरू तू टू जोजब में से एता省 हमाब आसन की है जे हैं Watch this तुम्हारे लिए क्या लगाने के साबुन और वो बच्चों की बालो में लगाने वाली रंगी चिम्टियां होती है ना लेकर आना भूल मज जाना और तुम्हारे लिए क्या लगाना अरे रहने दो तुम तो यही सब समालो वो ही बहुत बड़ी बात है मेरी जिन्देगी सवर जाएगी अचा तु कहां जा रही है कपड़े सुखाने अरे कपड़े मैं सुखा दूगा तू चलिए बजार जो को हिलाना ले अपने ली लिया बच्चों की ली लिया जा हां बस द लेकिन भाई साथ दिल की बड़ी अच्छी है यह बाहर से फुपकारती अंदर से बराफ है बराफ पूरे मुहले में इसकी जो इज्जत है किसी की नहीं है सच कहरू मैं कुझे तो कोई सलाम तक नहीं करता इसको तो पैर चूचू के जाते हैं बच्चे जितने भी ऐसा और मैं जगमान क्या ले तेरे जी महरबानी है जी आपके चल फटाफट बारां अंडे बांदे बारां कि यह आठ आठ आठी अंडे हैं जी त्यागे सुना भे हम साले की दुकान बहुत चल रही है अजकल इसकी तो फटिक लगता बढ़ानी पड़ेगी कोई बात नहीं सर छोड़ दो से बाद में देख लेंगे ठीक है बाई दे आठ से काम चला लेंगे आठ आठी बांदू अब है जल्दी कर गर्मी में खड़े हैं मारे का के दूप से ना जी दूप से कोई नहीं मर्ता भूख से जरूर मर जाते हैं आठ अंडे इनका पाफ देख यहां बैठके करिब होना भी पाफ है सलाइग कि और बागे सब ठीक चल रहा है महरवानी आपकी बहुत कंप्लेंट आ रहे है ते रहे नाम की नहीं साम मैं तो अपनी बच्चे को साथ शामती से रहे हूं काई की कंप्लेंट तुनाय आजकल दुकान में नशा ख़या रखने लगा है अरे साथ कैसी बाते कर रहे हैं भीडी का बंदल भी नहीं हमारी दुकान में तो देख लिजिए अप चलो कि देख ले लंबा जाएगा अजिसाब कैसी बाते कर रहे हैं मैं तो कुछ करता ही नहीं अपनी दुकान चलाता हूं बस घर बार ने निकलता कभी-कभी चला जादू सामान लाने के लिए उसके बाद तो दुकान पही रहता हूं और कुछ नहीं करता हूं ठीक है चल बेते आ सालिह आज फिर पैसे देखे नहीं गए यह अपने बाप के दुकान समझते हैं देखा साब खाकी बर्दी करो हम जैसे गरीवों को भी नहीं बख्षते इनकी इजद करो तो मरें ना करो तो मरें सुनो क्या पैसे देखे गए हैं कमीने अरे वो प्लिस वाला उससे पैसे कैसे मांगता पैसे मांगे थे के नहीं अरे वो पुलिस वाला है कैसे मैंने पूछा मांगे थे के नहीं अरे नहीं मांगे यही तो यही तो बात है घर में खाने को नहीं है और तुमने लंगर खोल रखा है अगर ऐसा ही चलता रहा ना तो दाने दाने को महताज हो जाएंग लेख लेख एक दिन देख लेना अप कि अलो देखियो भाई साफ रे मैं घलत कह रहूं पुलिस वालों से पैसे ले के कौन मुशिबत मोर ले अरे अभी तो आठ हंडे लेगे भाई साब एक बार तो उनके घर के गेस खतम हो गया तो पूरा सेलेंडर उठा के ले गये थे जब सेलेंडर खतम हो गया तो वापस किया उन्होंने हम तो भूके मर गये थे बगर सेलेंडर के मेरा दंदा बंद हो गया था कि बुराना माने तो एक बात बोलू जग मोहन जी बोलो जी बात तो तेरी भीवी ठीक ही कह रही है अगर आदमी की गुंजाइश ना हो तो ये सब समास सेवा नहीं करनी चाहिए एक बार हिम्मत करके सामने वाले को मना कर देना चाहिए क्या कर लेगा कोई फासी थोड़ी चल पुलिस वालों से बिगाड़ेंगे तो ये पूरा धंदा मेरा बंद करवा देंगे क्या करें भाई साब समझ में नहीं आता हमें अरे आप से क्या बता है मेरी तीन बेटियां थी तीन बेटियों में एक बड़ी वाली की जब मैंने शादी की तो डेल लाग कमेर उपर करज चड़ गया बाप की ऊपर ये करज चड़ा तो बस वही उतारत उतारते ये बीस हजार इसका बचा है वो धीमा का कभी भी आके धमका के चला जाता है फिरी में यहां तो जीना मुश्किल है भी मेरी गलत नहीं कह रही भाई साही कह रही है पाड़ों में जिंदगी बहुत म खरा सोना इसलिए मेरी बात को ध्यान से सुन और सोच समझ कर जवाब दियो ठीक है मैं तन्ने इस लालटेन के पूरे पच्चीस हजार रुपे दूगा तू ये लालटेन मनने बेच दे पच्चीस हजार इस लालटेन के हाँ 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 पच्चीस हजार रुपे इस लालटेन के नकद एक ही बार में तेरी सारी परेशानिया दूर हो जाएंगी सोच ले तेरी मर्जी है किसमत बार बार साथ लिए अक्चीस हजार रुपे बढ़िदा कभू करेवाया लक्षनी माता पिला दरवच्चा खटकटा रही है एक तब बढ़िया दाम दे रहा हूं इसके बाई साथ अब ठीक कह रहे हूं इतने पैसो में तो हमारी परिशान यह की बार में दूर हो जाएगे लेकिन माप करना भाई साब यह लालतन हम नहीं बेच सकते फिर सोच ले भाया एक दफा अच्छे से अरे नहीं भाई साब माप करो मैं नहीं बेच पाँगा आह अरी साहमें साथ फंए का इस आदमी का तो कुछ नहीं हो सकता अरे जंचा के ऑपा अ mellanर हाँ और यह मेटाओ नेरे तो वह हैं पिरम कैथ है, बात कर रहे थे उससे अरि कुछ नहीं है यह वह अपने वहां अगर परवियार की बात कर रहा था हाँ सब सुन लिया है मैने अगर तुमारी खटारा लालतेन को 22,000 रुपे देके वह खरीद रहा है तो बेज क्यों नहीं देते क्यों पीछे पड़े हुए उस टीज के अपर तुझे खटारा क्या रही है अरे तुम्हें समझ क्यों नहीं आ रही है अरे सब समझ में आ रहा है एक बात बता तू मुझे बेज सकती है जब तु मुझे नहीं बेच सकती है तु मैं लालटन कैसे बेच दू मुझे लालटन उटनी प्यारी जितना तुझे मैं बस यह जित पकड़के बैठ जाओ जिद है ना समय पे ही अच्छी लगती है बाद में पस्ता होना पड़ता है औरे लालटन बेच के पच्ताओंगा मै हमारे घरी भी मिटेगी लेकिं नहीं तुम्हें इतनी सी बास समझमेभी पड़ती अरे दुरुगा मैं पक्तथि कर नोच यह जैक ठोटन लिख में जङगदा करों प्यार से भिवे लेचल लगतन Granny लेकिन पढ़ने लिखने में बड़ी होशार है और इसे बड़ी है रतना वो तो इससे जादा पढ़ाकू है वो गई हुए स्कूल आएगी चार साड़े-चार बजे तक वो तो कहती है साप कि मैं पढ़ लेकर जैज बनूंगी बहुत बड़ी अफसर बनूंगी मेरी तो छाती चोड़ी हो जाती है साप जब वो कहती है जब बड़ी वाली उसकी शादी कर दी है वहां खुश अपनी ससुराल में बच्चे खुश मैं खुश बेटिया भगवान की जब से तीनों में से छोटी वाली आई है तब से तो मेरी दुकान थोड़ा चलने लगी है ठीक ठाक बड़ी वाली की शादी का करजा तो चुकी जाएगा जिस घर में बेटियां होती है भाई साब वो घर स्वर्ग होता है क्यों गल्त कह रहा हूं लाख टक्या की बात कही बाया बेटियों सही तो घर की रोनक है जी भाई साब रत्ना बेटी कि यह बैग अपनी मम्मे को दे दियो अरे साब यही है मेरी बेटी रत्ना यही कहती है कि पापा मैं बड़े होकर पढले कर मैं जजज बनूँगी अब अगर यह जजज बन गई तो मैं तो समझ लो बेड़ा पार है कि यहाए इस टेल्ली के आज जदी हूँ गया बेटा सक वो मैं यह जल्दी शुटी हो गई आरे तो 3 चोप्रका प्ले बदल प्लेमेल चल अरे डेक valt अन्यूव संगी प्ले करनि कर्या यह जल्दी शुटी हो गई है दिब्रले मैं आ इसक्ठा啊.ad get down जल्दी छुटी हो गई स्कूल से, क्या हुआ, मास्टर इनी आये? अरे, प्रतना पेटा? अरे, क्या हुआ मेरे बच्चे? क्या हुआ? क्या हुआ एसे? क्यो रो रही है? पहले हमारी गरीबी सिफ हमें रुलाती थी. अब हमारी बच्चों को भी रुला रही है. अरे, इस्कूल से निकाल दिया गया है हमारी रतना को. इस्कूल से निकाल दिया? क्यों? क्यों? पूछ रहे हो क्यों? कुछ होश है तुमें, आरे चैया महीने से इसकी स्कूल की फीस नी भरी है, निकालेंगे नहीं तो क्या करेंगे, बोलो जब क्यूं हो जवाब दो, अरे बहुते क्यों नहीं हो अब, लोग अपने बच्चों के लिए पतानी क्या क्या कर रहे हैं, और हमसे इंकी फीस तक नी जब आप दो क्या ऐसे बच्चों की परवरिश करोंगे मैंने आप से अपने लिए कभी कुछ नहीं मांगा लेकिन बात अगर मेरे बच्चों पर आई ना तो मैं बिल्कुल बर्दाश्ट नहीं करूंगी मैं यह जूआ रहता हुं कोशिच तो कर रहा हूं और मता क्या करो अरे हैसे कोशिश करने का क्या फाइदा कि हाथ में कुछ ना लगे पैसे नहीं होंके तो फुजारत ऐसे होगा करता है कि ने पहाड में सबूत के अपनी जान दे दूँ मर जाओं मैं अरे माबाप का फर्ज से बच्चों को पैदा करना नहीं होता उनकी परवरिश करना उनके सारे सपने पूरे करना अरे ये भी तो हमारी सिम्मेदारी है कि कह रही है माबाप का फर्ज सिर्फ जनम देना ही नहीं उनको पालना उनको संस्कार देना भी जो मैं नहीं कर पाया मैं मेरे बच्चों को रोता हूँ नहीं देख सकती बिल्कुल नहीं देख सकती कि कह रही है तो एक एक पैसे के लिए तरस रहे हम, ऐसे कब तक चलेगा, तोट गही हो आज मैं, क्या ये दिर दिखाने के लिए मुझे से शादी करी थी, गुट-गुट के मर रही हूं मैं, इसना भी बस मैंने अपने आपको आज से पहले कभी नहीं समझा, मैं थक गया हूं, क्या पतता, दो लिए घिना का क्या पादा है ये जीने का, क्या पच्चों को कुछ नहीं रख सकता, मुझे जीना कोई हुग लगी है, क्या जीना कचा नहीं ये, उल्ठायव जाओगा ठोटो ओपन सब्सक्यता, मैंने ही जीना जालता आखता पाइधर ओ स्कुरिया भीजदे अम्हипट तास पतला लोगगा ऐर मुझगा आर पाईधर और मुझDa सूरदे भीजदे उन्हाँ नेयुणो काष का ने जा है टास फो बाईधर घान जा ने गाए? सबसुमें जा की डरेया फैक फिर णाना ही करने लगाए तू समझदार बन जरा सच तरे बाद तेरेन बच्चों क्या हाल होगा तरी पत्री का क्या हाल होगा जरा सच करने लगा तू यह पता है एक वरत का सवाभी मारोथा उसका पती अरे जो बाप अपने बच्चों के लिए दो रुपे खंचिकने के हैसियत नहीं रख सकता उसकी जिंदगी किस काम की बड़ी बेटी की शादी की मैंने तेड़ लाग का करदा मेरे ऊपर चल गया उसी को तानने में लगा हुआ हूँ अब यह दो मेरी बेटी और है उनकी परवाह है उनकी फिकर मुझे खा जाती है और यह इन पेचारी का जीना मैंने नर्ग कर रखा है अरे जगमोन भॉस्रा रख मेरे पास मरने की सिवा पचा ही क्या है अरे वाज जगमोन वाँ कितनी आइसानी से तैने मरने की बात क्या दी अरे होश मेया मर्दबन ए सुख दुख तो इस जीवन का हिस्सा है अरे जब भगवान श्री राम खुद इस धर्ती पर से दुख जीवन और तू उसे खतम करने चला है अरे भाई साब सलाह देना असान है मुझ पर क्या गज़री है में ही जानता हूं एक गरीब का दुख दर्द क्या है आप नहीं समझेंगे क्या मैं नहीं समझेंगा गरीब का दुख दर्द अरे जगमोन मेरा बाप एक दिहारी बज़ झाल है और तू मुझे क्या यह वज़े भी नहीं पता है अरे अफनी मेहन्त और मस्धूरी से और अपनी इमान-दरी स्याज इस मुकाम पर पोचे अगर मैं तुने यह बहुत सहीर कही कि उपदेश दिना बहुत असान है तो चलब सलाह देता अब कुछ काम की बात करता हू इसलिए अब जो मैं कहने जा रहा हूँ, मेरी बात को ध्यान से सुनियो, जग मुहन. तेरी बड़ी बेटी की शादी में तन्ने डेड़ लाख का उधार लिया था ना, और अभी तेरी दो चोटी बेटियां हो रहे हैं, है ना, ठीक क्या रहूना भाया, अपनी दोनों बेटियों की शादी तो धुमधाम से करियो, उसके लिए मैं तुछे पूरे तीन लाख रु इतने की तो मेरी जुगी भी नहीं है, आपको देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है, बाज साफ, है, तेरी लाल टेन, हाँ, तेरी लाल टेन, पूरे तीन लाख रुपर दुझा तुझे तेरी उस लाल टेन के, इतने में तो तेरी सारी परेशनें दूर हो जाएंगी, बो पीस दो ना के बात भाया सौदा अच्छना लगा के चल तेरे लिए थोड़ा हो रसान कर देता हूं तो फिर सुन अम मैत अन्य इस लाल्टेन के पूरे पांच लाख रुपे देता हूं नकद वो भी अभी इसी समय बोल सौदा मन्जूर है बेचेगा बाई साम आपको गलत प्रेवी हो गई अर ये लाल्टेन किसी काम की नहीं है बहुत पुरानी है इसके तो कबाडी सौ रुपे भी नहीं देगा इसमें कोई हीरे जवाराद नहीं चोड़े गलत मोल भाव मैं नहीं करूँगा बाई साम इतने पैसे लोटानी की हीमत नहीं है मैं कहां से लोटाओंगा आपको पैसे मैं माफी चाहता हूँ मैं नहीं बीच पाऊंगा ये लाल्टेन भाया देख लाल्टेन थारी है तो बेचना या ना बेचना ये थारी मरजी तुम अन्ने बढ़िया और शरीफ आदी में लगे है इसलिए बढ़िया मोल दे रहा हूं थारी चीज का भाया एक बार फिर सोच ले तेरी आगे की जिंदिकी बड़े अराम से कट जाएवेगी सोच ले इस बात को चल ठीक है तेरे लिए सोदा थोड़ा सा और असान कर देता हूं कीमत को थोड़ी सी और बढ़ाता हूं अब मैं तुझे इस लाल्टेन के 6 लाक रुपे देता हूं पल्दम। जेलाग और ड्रनाओ हात लाल्व हाद लाद जल तुझे पूरो तस लाख देता हूं नकत वो भी अभी इसी समय है बोल सौधा मंजूर यह मैं जाओं बेचेगा बोल बेचेगा जगमोहन है सौधा मंजूर बोल बेचेगा बाइज साब सौधा मंजूर है मनजूर है लाल्टे नापकी है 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 अब है है भाइसाब मैंने जानता है आप कोन है कहां से आये हैं लेकिन आप मेरे लिए भगवान से कब नहीं है भाइसाब अरे जगमोहन मैं कोई भगवान नहीं हूं मैं भी तुमारी तरह एक मामुली इंसान हूं यह जो भी कुछ हो रहा है ना उस परमपिता परमात्मा की इच्छा से हो रहा है ना यहां मेरी गाड़ी बंद होती ना में तिरी दुकान पर आता और ना ये सब कुछ होता इसलिए अगर भीया तिर को शुक्रिया अदा करना है ना और अगर हाथ जोड़ने तो अपने उस भगवान के आगे हाथ जोड़ा है ये प्रभू आप अंतर यामी हैं आप तो नहीं आए लेकिन आपने अपने फरिष्टा भी तिया मैने तो सुना था कि भगवान देता है तो छप हमारा प्रभू कितना द्यालू है बेठे बेठे हमारे भाग जगा दिये भाइसाब असल में तो दीवाली आज हमारे घर में है आपका कैसे शुक्रियादा करूँ अपनी लाल टेम देकर हो दीवान जा गाड़ी से मेरा ब्रीफ केज लेकर आप गुद के लोग देकर हुआ है झाल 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 बापु यह के कर दी आज आपने मैं तो आपको बहुत समझदार समझता था धंदे में आपका कोई सानी नहीं है अगर मदद ही करनी थी तो दर्म काते दस बीस अजार दे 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 यह सो रुपे की लाल टेन के दसलाक रुपे देने की क्या जुरुएत थी यह तो गणा नुकस बेटा हरिलाल भूत कभी घाटे का सोदा नहीं करता आज तो मैंने पैसे भी कमाया और दुआएं भी मैं कुछ समझाने बापु हां यह बात ठीक है कि मैंने सो रुपे की कबाड़ की लाल टेन दस लाख में खरी दी ताकि जगमोन अपने परिवार के साथ नई जिंदीगी खरी करिए अगर मैं जोर लगाता तो यह लटन पंद्राी हजार में कहीं भी खरी सकता था अगर जगमोहन नहीं बेचता, तो उसकी बीवी बेचती, लेकिन लाल्टेन का भिकना तवास तया था मगर जगमोहन के जरुवत बीस हजार पे से कहीं जादा थी और मेरा मुनाफ़ा जरुवत से कई गुना पड़ा था इसलिए मैंने इस लाल्टेन को बीस हजार के जगे दस लाख रुप में खरीदा मतलब यह बेटा कि यह लाल्टेन इस्ट इंडिया कंपनी के जमाने का है लगभग धाईसो साल से भी ज़्यादा पुराना यह एक एंटिक पीस है और जब मैंने इस लाल्टेन की फोटो को लंदन मुजयम में में मेल करा तो उन्होंने इस लाल्टेन की खीमत दो करोड रुपे लगाई अरे चीज एक नंबर की है अपनी तसलिकर की चीज आपको दिखाई है पापू हाँ इस लड़की संखेल लूँ हाँ जा खेल ले हाँ ठीक है ना भाया और इस लाल्टेन की खीमत का दस टका यानी बीस लाख रुपे एडवांस मेरे अब ही गया और जो लाल्टेन जगमोहन के लिए कबाड थी मैंने उसकी इंटरनेशनल वेल्यू लगा कर इसे अनमोल बना दिया अब इतने बड़े मुनाफे से मैं भी खुश और दसलाख रुपे से जगमोहन भी खुश दोनों खुश दोनों का भला हो गया कुछ बात है तेरे बापु में वरना यूई लोग हरी लाल भूत का लोगवानी मानते वाँ बापु वाँ आपने तो कमाल कर दी आप तो चैंपियन और चैंपियों ओ दीवान चल गाड़ी वपस वोड़ होटल की साइड फिर कभी देखेंगे क्योंकि कल हम इस लाल्टेन को म्यूजियम पोचाने के लिए लंदन जा रहे हैं चल तेरी माँ को फोन जाते हैं अलो हो मेरी भुदड़ी हैरे कपले लत्ते प्रेक कर ले कल गुवाने करने लंदन जा रहे हैं गाड़ी मुदवाकर सेठ हरी लाल भूत अगले दिन अपने बेटे निकुंज और पतनी चांदनी के साथ हवाई जहाज की बिजनिस क्लास की टिकेट लेकर लंदन चला गया उस दिन मैंने अपने मालिक से एक बात सीखी के धंदे में अपने मुनाफ़ के साथ साथ सामने वाले के मुनाफ़ को भी ध्यान में रखना पड़ता है तभी वो मुनाफ़ आपका असल मुनाफ़ माना जाता है हाँ तेरी ही बाते होंगी ओए तेरे ही चर्चे होंगे अर्मलने को लोग तुछ से सारे हिदर से होंगे You will be focused in the crowd Music पजय का loud loud सब बोलेंगे ना कोई भागी जैसा है सही मैं यार सिरफ पैसे की दुनी है भाई हो तेरे पास तेरे पास तेरे पास अगर भाई पैसा है तेरे पास अगर भाई हो तेरे पास तेरे पास अगर भाई हो तेरे पास अगर भाई पैसा है हाँ गजी के पास ये तोड़ा गजी के पास ये ओवर बंदे की नहीं यहाँ सब पैसे की पोवर जब ठेरो नोट कमाएगा तु नजर में सब की आएगा तु जिससे मिलना चाहता है वो तुसे मिलने आएगा तेरी वाईरल होगी रील तु भी करेगा फेमस फील सब कहेंगे ना बंदा ऐसा वैसा है तेरे पास अगर भाई पैसा है तेरे पास अगर भाई पर वागाी एड़ी होगए। तेरे पास अकर भाई, पैसा है, तेरे पास अकर भाई, पैसा है झाल पास अकर बाई, पैसा है झाल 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 झाल